Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक टॉपिक जिसका नाम है resistor. तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, resistor एक ऐसा इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट या फिर इलेक्ट्रिकल डिवाइस होता है जो कि लिमिट करता है या फिर रेगुलेट करता है। रेगुलेट करने का मतलब है कंट्रोल करता है इलेक्ट्रिक करंट को। यानी कि मान लीजिए कोई एक कंडक्टर है या इलेक्ट्रिकल वायर है जिसमें से इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रही है, तो उसमें से इलेक्ट्रिक करंट जो फ्लो हो रही है उसको कंट्रोल करना या उसमें से लिमिटेड इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो होने देना, तो ऐसे डिवाइसेस को ही हम बोलते हैं resistor. तो ऐसे डिवाइसेस जो कि इलेक्ट्रिक करंट को लिमिटेड तरीके से फ्लो होने देते हैं या फिर उसके फ्लो को कंट्रोल करते हैं, रेगुलेट करते हैं, ऐसे इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस को हम बोलते हैं resistor. तो इस तरीके से आप ये बोल सकते हैं resistor कोई भी ऐसी चीज हो सकती है जो कि electricity के फ्लो को इजीली होने नहीं देता है, तो वो हमारे लिए resistor हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, अब अगर हम बात करें एग्जांपल्स के लिए, तो जनरली जो हमारे घर में इंस्ट्रूमेंट्स लगे होते हैं जैसे कि फैन, बल्ब, टीवी एक्सेट्रा, ये जो सारे हैं रेजिस्टर्स होते हैं, क्योंकि एक लिमिटेड करंट को ही वो अपने अंदर से फ्लो होने देते हैं, इसलिए ये हमारे लिए resistor के जैसे काम करते हैं। अब बात करते हैं कि जब हम इलेक्ट्रिक सर्किट बनाएंगे या इलेक्ट्रिक डायग्राम बनाएंगे तो वहां पे रेजिस्टर्स को कैसे बनाया जाता है या कैसे दिखाया जाता है। तो जनरली resistor को रिप्रेजेंट किया जाता है इस वाले सिंबल से, यानी कि सीधी लाइन, then zigzag zigzag symbol होते हैं एंड देन स्ट्रेट लाइन होती है। तो इस तरीके से हम रेजिस्टर्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।